हेलो एंड वेलकम तो मैथ अडिक्शन राज आमी डिसकस गरने सहूं बिजनस स्टाटिस्टिक्स को पार्ट वन इसमा हामी स्टाटिस्टिक्स को डेफिनेशन रद यसको इंपोर्टेंस को बारे माद सर्चा गरने सहूं नेपाल राष्टर बैंक रा नेपाल बैंक लिमिटेट को वेकेंसी ओपन भहिसे को कुरा सब लाई जानकारी होला रा यह वीडियो नेपाल बैंक लिमिटेट को लेबल 4, 6 रा 7 को सिलेबस लाई ध्यान मार आखे रा डिजाइन गरे को वीटियो हो ओप एसमा तपाई स्टाइस्टिक्स के यो तथ्यांक हो वा तथ्यांक सास्त्र हो आम श्योर धरेजनाले यो कन्फिजन हुँँँँँच इस्टाइस्टिक्स बनेको आखेर के राईचा तथ्यांक राईचा वा तथ्यांक सास्त्र राईचा तथ्यांक को मतलब हुँँँच नियुमरिक डा रध्त थ्यांक सास्त्र भनेको एवड़ा बिशे हो सब्जेक्ट भनेर बनना सक्णून्छ या इसलामिश साइन्स भनेर बनना सक्षों सो आखिरी स्ट्याटिस्टिक्स भनेको की हो डाटा हो या कुने बिशे हो इसको बारे महामिचरशा गर्शों दुए अर्था ठिक्सन एसको मतलब स्ट्याटिस्टिक्स भनेको तथ्यांक भनी हो रध्यांक सास्त्र भनी हो जबहामि स्ट्याटिस्टिक्स लाई तथ्यांक भन्चों एसको मतलब येदि हामले स्ट्याटिस्टिक्स लाई नियुमरिक डेटा को रूप मा लियो बने तेस लाई statistics को plural definition बने रवन्ने गरींच रजब हामी statistics लाई तथ्यांक सास्त्र बन्षों मतलब कुने 20 को रूप मालेंच तब हामी statistics को singular definition प्रयोग गर रहेका हुंच के हो statistics को plural definition In plural sense, statistics refers to aggregate of numerical facts systematically collected for some pre-determined purpose कुने निस्सित उदेस्षे का लागी बेवस्तित तरिकाले संकलन गरीएको संख्यात्मक तथ्यारोको स्रेनी लाई तथ्यांक बनीच एसको मतलब हरे संख्यालाई statistics भन्ना मिल दैना जस्ते मले यानिर एकल संख्या सिंगल नंबर लेग दिये 40 kg यो बने को statistics हुए ना statistics हुना को लागी की हुन पोर सा बन्दाए तथ्यारोको स्रेनी या series of data हुन पोरे जस्ते मालो मैं ले तीन ओडा बिद्यार्थीको ABC को weight लेखे यानिर 40 kg B को 50 kg र तेसे गर र C को 55 kg भनेर लेखे पिछी यो डाटा को समोब सेट ब सो एस तो डेटा को collection लाई हामी statistics भनेर भन्ने गर सों जो कुने निस्सित उदेश्य को लागी collection गरिएक हुन र एस बाता हाम के निकालना सक्षों इन्योरको average या आउसत निकालना सक्षों त्यो सिंगल नंबर ले यो पुरई सेट अप डेटा लाई रेप्रेजेंट गर सो सो इस्टाटिस्टिक्स भनेको कुने साधरन संख्या हाई न स्टाटिस्टिक्स भनेको used mass of data धेरे डेठा वट निकाली एको एवटा निस्कर्श हो एवटा निचोड हो भनेर भुजनुस सो प्लूरल सेंस मा स्टाटिस्टिक्स ले aggregate of numerical facts भुजनुस एकोडिंग टू दिस डेफिनेशन यो परिवासा अनुसार स्टाटिस्टिक्स भनेको केराई सेता इट सिंपली मिन्स डाटा कुने निस्सीत उदेश्टेका लागी कलेक्शन गरेको डाटा राइचा जसला हामी नुमरिकली एक्सप्रेस गरना सक्षों मतलब संख्यात्मक रुप मा तबाई तेशला है प्रस्तुद गरना सक्न हुंचा तो डाटा बनेको कती किसिम को हुनसा क्षा दुई किसिम को प्राइमरी रर सेकेंटरी एसको बारे मा आमी पचिसर्चा गरनेशा हुए था next माच, statistics को singular definition बननाले की बुजिन्च so in singular sense, statistics may be defined as the science of collection, presentation, analysis and interpretation of numerical data singular sense माँ कुरा गर्दा, statistics बनने को तथ्यांक संकलन गरने, प्रस्तूत गरने, बिसलेशन गरने रभ्याख्या गरने बिज्ञान हो ये वड़ा science हो, जसलाइच सोट करी माँ हामी तथ्यांक सास्त्रो बने रपनी बनने गर्शों, सो तपाई, difference बुजनु जईत plural sense मा, statistics ले, डेटा बुजाऊंस, numeric form को संख्यात्म ग्रुब माँ प्रस्तूत गरेको डेटा हो जबकि singular sense मा, statistics बने को, ये वड़ा science हो, बिज्ञान हो, तरीका हो जचले हमलाइ data लाइ collection कसरी गर्ने, presentation कसरी गर्ने, analysis कसरी गर्ने, raw interpretation कसरी गर्ने, ये सब कुरा सिकाऊंस statistics refers to the tools and methods, which can be applied to raw data, to derive some meaningful information statistics बने को केरेश सिंगुलर definition अंसार, ये बने को, तरीका या बिदीहर को संगालो हो, जच त्वारा हमिकोने बनी data बट, महत पुर्ण जानकारी निकालना सक्सुं लवामी सर्शा गर्शों, types of statistics को बारेमा, अथवा statistics का प्रकार कतीवडा हुँजन। तो दुई किसिमको statistics हुँज़, पोईले वालाच, descriptive अथवा बढनात्मग statistics descriptive statistics are the summaries of data in the form of tables, diagrams, graphs और numeric values एसको मतलव, कुने data लाई, जब तालेका, रेखाचित्र, ग्राफ या एकल संख्या द्वारा संख्छे रूप मा प्रस्तूत गरेंच, ते स्लाई descriptive statistics बनेर बनने गर्शों जस्ते तबाईले धेरेट हाऊमा, इस्तो थाइप को diagram सरू देखनू बहाएको होला, इसलामी bar diagrams बनेर बनने गर्शों, इस्तो थाइप को line diagram बनेर उन्च, यो सपपई की हो, यो सपई data को representation हो, अलग अलग तरीकाले इसलामा, यो सपपई को समिश्रण बने को क्योंछ डिस्कृप्टिव स्टाटिस्टिक्स होनुँच, तालिकामा कसरी प्रस्तूत गर्णे, रेखा चित्र बनायर कसरी प्रस्तूत गर्ने, ग्राव कसरी बनाविने, यो सपई कुराहरू जुन isstatिस्तिक्स बित्र इस्टड स्टाटिस्टिक्स मां यूज उने टूल्स रटेखनीक सर्गो बारे मां तल लिखे गुछा इस वित्र प्रमुक रूप मां के के आउसन मन्दा इरी मेजस अब सेंट्रल टेंडेंसी जसला हमें आउसाद बने रबने गर्शां नो बारे मेजस बवारे मेजस रट्युनों कारल पchaeर्फनस देस्टिक्स पूसर पूसर बहलस कोफ़िछने कैनल थी ड़॥र टेष्टिक्सक्ष तोल्स बूस यूँष ऐसनो बेजसाद 살ने इपे रम संब SUS。More इंफरेंचिल स्टाटिस्टिक्स बनेगो के रईचा बन्दाहरी यो योटा ब्रांच ओब स्टाटिस्टिक्स जसले दुईटा कुरासंग संबंद राक्स योटा एस्टीमेशन अनुमान लगाउने र दोस्रो हाइपोतेसिस टेस्टिंग जसला हमी परिकल्पनागो जास बन ठूलो पॉपुलेशन बड़ तबा येवडा स्यानो सेंपल लिनुँँँच यो सेंपल को जाज गरिएँच परिक्षण गरिएँच र एस बड़ा आयको नतीजा लाई हामी जेनरलाईज गरशां पूराई पुराई पॉपुलेशन को लागी मतलब एस बड़ा जो पुराई पॉपुलेशन को लागी सई होला बनने हाम्रो अनुमान होंच या परिकल बना होंच हैता यो प्रोसेस लाई inferential statistics बने र बनने गरिएँच यो पॉइंट मा टेई कुरा एक्स्प्लेन गरिएको सेंपल साथ टेकन फॉपुलेशन युजिं सेंपलिंग टेक्निक् तेयो नमुना माथी परिक्षन गरिएंच र तेसवटाया को निस करशलाई पॉबरे पॉपुलेशन को लाईगी ठीक्स बने र मानेंच यो इंफरेंशल स्टाटिस्टिक्स बिसमा के फरक्स डेटा को नेचर लाइ डिस्क्राइब गरस एवरेज द्वारा आइन डिस्पर लगाँसों, यहटा population वड़ा sample लीँच, त्यो sample लाई जाज गरीँच र तेस वड़ा तबाई, पूरे population को बारे माँ कुने अनुमान लगाँनोंच, तेसला आमी inferential statistics बनेर बन्ने गरशों, यहसमा बिशेस गररर probability को main use उन्सा, यह सम्भावना बन्ने चुनोंच, यह वाला प्रयोगँच, probability. लाब आमी हर्शों, statistics को महत्व केश, importance of statistics अलग अलग सेक्टर मा, सबय बन्दा पईलो पॉइंट माँस, statistics help in weather forecasting, मौसम को जानकारी दिनको लागी, statistics को प्रयोगँच, फर्कास्टिंग बन्नाले भविशेमा मौसम कस्तो रहनेच, तेसको बारे माँ पूर statistics are mostly used by researcher, अनुसंदान करताले इसको विशेश कर प्रयोगँच, they use their statistical skills to collect the relevant data, अनुसंदान करताले data लाग कलेक्शन गरनू परने हुँच, त्योबे लामा उसले statistics को नौलेज अपलाई गर्श, यदी उसले सईसंग डेटा कलेक्शन गरेना बने, उसको समेर पईसा दुए घर्श जाना सक्ष, तैसे ले statistics अनुसंदान करताला लागी विशेश महतोगु कुरा हो, थोड मा, statistics are used by insurance companies, यो बीमा कमपनी अरले बनी statistics को प्रयोगँच, धेरे इंसुरेंस कमपनी ले, इंसुरेंस दीनु भन्दा पहिला, statistical model सरु को प्रयोगँच, ताकी यो था होस, कि क कुने पर्टिकुलर बेक्ती या बिजनस लाई, इंसुरेंस दीनु ठीक हो या होईन, रिस्की सा, या कम रिस्क वाला स, यो गुरा थाबाउनों गोलागी, इंसुरेंस कमपनी ले बनी statistics को प्रयोगँच, चोथमा स, in financial market, statistics plays a great role, financial market, जाने रा हामी पहिसा लाई, इंवेस् त्यों, मार्केट मा बनी statistics को प्रमुग भुमिका होंच, कुने कमपनी को शेर किनने कि न किनने, यो कुने येवटा पर्टिकुलर कमपनी मा पैसा लगाने गरने कि न गरने, यो सब पई decision लिनको लागी, मार्केट लाई, रामर्संग स्टडी गरनु परने होंच, बिगत म पॉइंट मा, statistics प्ले आ बिग रोल इन मेडिकल फिल्ड, जो मेडिकल फिल्ड शो, दवाई अरको जो फिल्ड शो, तेसमा बनी statistics को प्रमुग भुमिका होंच, बिफोर अने drugs prescribed, scientists must show a statistically valid rate of effectiveness, statistics are behind all the study of medical, कुने बनी दवाई बनाउने कमपनी ले, हमरो दवाई इफेक्टिव स हमरो दवाई ले सई संग काम गर स, वन्ने कुरा प्रमानित गरना को लागी, statistics को प्रयोग गरेर, relevant information पब्लिश गरनु परने होंच, हैता Statistical concepts are used in quality testing Quality testing मा पनी, statistics को प्रयोग गरिंच, companies make many product on a daily basis and every company should make sure that they sold the best quality items, but companies cannot test all the product, so they use a statistics sample Statistical concepts are used in quality testing, जस्ते यवडा कमपनी ले, product बनाई सगे विशी, त्योग प्रड़क को quality को स्पोछ, त्योग टेस्ट गरना को लाई पनी, statistics को प्रयोग गरिंच, अब सपई प्रोड़क लाई जास गरना सकिन्न, ते वहरा कमपनी ले के गर सा बंदारे, कुने यवडा निस्च नमुनालेंच, तेसको जाज गर स, रत्यस पसाडी ये त्योग sample को quality रामरो देख्ये वने, पुराई population को quality पनी रामरोई होला बनने, सोच का आधार मा, ये product लाई market मा लांच गरिंच, इता साथो नमर मा, statistics are used in accounting and auditing, accounts और audits मा बनी, statistics को प्रयोग गरिंच, auditor ले के गर स, बंदा हरी, के sample accounts लाई लिये रो, तेसको बिशलेशन गर स, रत्यस पसाडी येवटा audit report तयार गर साइथ, आठो नमर मा, news reporter makes a prediction of winner for elections based on political campaigns, here statistics play a strong part in who will run the government, जो news agencies हर हुंच, news reporters हर हुंच, तिनलेबनी statistics को प्रयोग गर रहेगा हुंच, यो थाप आउनों को लाईगी कि आगा में चुनावमा, कुंचाय पार्टी को जितना सपने संबावना बेशी स, कुंचाय पार्टी ले सरकार सलाउने स, यो सपई जानकारी statistics द्वारा, news agency और ल is based on statistics and mathematics concept, जासे हामी internet चलाऊंच, इंटरनेट चलाऊंच, यो सपई कसरी संबावनच, तेस बित्र पनी statistical और mathematical model चरू अपलाई गरिये कौंच, तेसले internet मा पनी statistics को बिशेश प्रयोग गरिये को पाइन जाईत, दौस नमर मा, statistics are widely used in economics, और ता सास्त्रमा बनी statistics को बिशेश प्रयोग सा, it helps in making economic policies, economic policies बनावनो को लागी, knowing unemployment rate, बेरोजगारी को प्रतिशत कस्तो सा, तेवा थापावनो को लागी, capital utilization, capital को प्रयोग, मुझरी को प्रयोग, कसरी बहरोगो सा, तेवा थापावनो को लागी, statistics को आवशेक्ता हुन सा, याई statistics को प्रयोग गरिन सा, इधा, ला यो वीडियो मा एती ने, होप तबाईले statistics को बारे मा कही basic जानगारी पक्के बनी पावनो भूएगो अला, Thank you for watching the video, please subscribe my YouTube channel Math Addiction for more videos.